दोस्तों अगर आप भी अपने फ़ोन में अभी तक 4G use कर रहे हो, क्योंकि यार अब 4G use का ज़माना गया, क्योंकि अब 5G का ज़माना आ गया है। अब देखो हमारे फ़ोन में तो 4G SIM लगा हुआ है, तो उसको 5G कैसे बनाए। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि अगर आपका 4G का सिम है लेकिन उसका अंदर का जो पार्ट काम करेगा ना वो 5G का काम करेगा। मैं आपको लाइव प्रूफ भी दिखा दूंगा ताकि आपको यकीन हो जाए कि हाँ मेरे फ़ोन में 4G SIM है लेकिन वो 5G का काम कर रहा है। तो आज की इस वीडियो को जो है ना पूरा एंड तक देखते रहिएगा, क्योंकि आपको कुछ नया सीखने के लिए मिलेगा और आपका फ़ोन जो है ना पहले से ज़्यादा स्पीड हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए करते वीडियो को स्टार्ट। मेरा नाम है ओम और आप देख रहे हो Tech Om support YouTube channel. Video start करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को एक लाइक कर दें। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों अभी आप देख लो कि मेरे फ़ोन में अभी 4G है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाता हूँ। ये देखो मेरे फ़ोन में 4G है। काफ़ी लोग क्या कहते हैं ना कि तू तेरा फ़ोन जो है कब से ही 5G में था और हमें जो है बुद्धू बना रहा है। नहीं दोस्तों, मैं आपको बुद्धू नहीं बना रहा हूँ। यहाँ पर आप क्लियर देख लो, मेरा फ़ोन जो है 4G है और इसी को मैं अभी 5G बनाने वाला हूँ। और यहाँ पर आप देख लो कि मेरे फ़ोन में वाईफाई भी चालू नहीं है। मैं कुछ भी काम करूँगा तो वो भी इंटरनेट से ही काम करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको अब मैं वो सेटिंग बताता हूँ कि जो मैं सेटिंग आपको बताने के लिए बोला था, ठीक है, जिससे आपका 4G SIM जो है ना 5G के बराबर यूज होने लगे। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग्स में चले जाना है। जैसे ही आप अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाते हो ना, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन एक मिलता है मोबाइल नेटवर्क के नाम से। तो यहाँ पर आपको मोबाइल नेटवर्क में चले जाना है। जैसे ही आप मोबाइल नेटवर्क में जाते हो तो यहाँ पर आपके सामने सिम वन एंड सिम टू, जो कि मेरा फ़ोन जो है सिम टू नहीं है, जो कि मेरा आप जो है कोई भी सिम से यूज करते हो तो उस सिम को आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर यूज करता हूँ सिम वन, तो यहाँ पर मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे ही आप सेलेक्ट करोगे ना तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो यहाँ पर आपको चले जाना है। जैसे ही आप जाते हो तो ये आपके फ़ोन में जियो से एक APN जो है आपको हमेशा के लिए मिला रहता है, जो कि आपके फ़ोन में पूरा दिन रहता है। जब तक आपका फ़ोन है ना तब तक ये आपका APN रहेगा। लेकिन क्यों ना हम अपने फ़ोन में एक नया APN create करें और वो भी 5G का APN create करें। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको ऊपर प्लस का आइकन देखने मिलेगा, प्लस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप प्लस पर क्लिक करते हो ना तो यहाँ पर सबसे मेन मेन काम करना है, जो कि आपको पूरे ध्यान से देखना पड़ेगा, तभी आपका फ़ोन जो है ना 4G के बराबर नहीं 5G चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कौन कौन सा सेटिंग ध्यान रखना है, इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखते रहना। अब यहाँ पर क्या करना है, ऊपर में आपको नेम का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो नेम में चले जाना है। जैसे ही आप नेम में जाते हो ना तो यहाँ पर आपको क्या टाइप करना है, देखो टाइप करना है ये जियो करना है, फिर यहाँ पर करना है 5G, यहाँ पर 5G कर लेते हैं। और फिर यहाँ पर एक और चीज़ करना है पब्लिक, जो कि पब्लिक यहाँ पर करना है, और यहाँ पर हमने कर लिया।
Jio 5G public, ये आपको यहाँ पर जो है टाइप करना है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख लो स्मॉल लेटर है या कैपिटल लेटर है, जो भी कैपिटल लेटर या कोई भी लेटर है ना तो वही आपको टाइप करना है, नहीं तो एक एक जो अगर आप स्मॉल लेटर है ना उसमें, तो अगर आप कैपिटल लेटर लिख दिया तो वो आपके फ़ोन में वर्क ही नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा ध्यान से देखना पड़ता है, क्योंकि ये APN है जो कि आप खुद से क्रिएट कर रहे हो। तो यहाँ पर आपको नेम में तो करना है, फिर यहाँ पर देखिएगा APN, तो यहाँ पर APN में चले जाना है। अब यहाँ पर आपको टाइप करना है जियो 5G, जो कि आपको स्पेस बिल्कुल भी नहीं देना है, ठीक है। यहाँ पर जियो 5G select कर लेते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो जियो 5G। यहाँ पर करने के बाद आपको प्रॉक्सी में कुछ नहीं करना है, पोर्ट में कुछ नहीं करना है, यूज़र नेम में जाना है और यूज़र नेम में जाने के बाद यहाँ पर आपको सिंपली जियो सिर्फ करना है, ठीक है। यहाँ पर आप देखो जियो मैंने किया है और कैपिटल लेटर जो है आपको बिल्कुल भी नहीं देना है, क्योंकि यहाँ पर सब स्मॉल लेटर से होता है। अब यहाँ पर देखने मिलेगा सर्वर, सर्वर में जाना है। अब यहाँ पर करना है W W W W dot Jio five G dot com, तो यहाँ पर आपको ये जो है टाइप करना है W W dot Jio five G dot com, तो ये आपको जो है टाइप करना है, ठीक है। यहाँ पर काम हो गया। अब यहाँ पर आपको नीचे आना है। अब यहाँ पर जो है ये सब में आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। M F S C, M S proxy, M S port, M S C C, M N C, ठीक है। ये जो दो आपको ऑप्शन दिख रहे हैं ना, M C C, M N C, जो कि ये आपके जो आप जो शहर में रहते हो ना वो सब टावर का ये कोड है, जो कि आपके फ़ोन में बिल्कुल भी इधर से उधर नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका फ़ोन जो है बिल्कुल भी आपको जो 4G दिख रहा है ना वो 4G भी आपके फ़ोन में नहीं आ पाएगा अगर आप इस कोड को अपने फ़ोन से हटा दोगे, ठीक है। तो ये आपको दोनों बिल्कुल भी हटाना नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, और आपको याद भी कर लेना है। अब यहाँ पर देखने मिलेगा ऑथेंटिकन टाइप, तो यहाँ पर आपको चले जाना है। जैसे ही आप जाते हो तो ये आपके फ़ोन में नन पे सेट रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर करना है पैप और चैप, ठीक है। पैप और चैप करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो पैप और चैप पे ये सेलेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा APN protocol, यहाँ पर चले जाना है। फिर यहाँ पर रहेगा IPv4, तो यहाँ पर कर देना है IPv4 and I P four, IPv6, तो ये आपको कर देना है। फिर यहाँ पर वही दिखेगा IPN roaming protocol, तो यहाँ पर भी वही कर देना है IPv4 and IPv6। यहाँ पर करने के बाद अब यहाँ पर आपको मेन सेटिंग दिखेगा बीरर के नाम से, बीरर में चले जाना है। बीरर में जाने के बाद ये रहेगा नॉन स्पेसिफाइड, तो यहाँ पर आपको LTE पे भी कर देना है, ये दोनों पे कर देना है, ठीक है। अब यहाँ से आपको बैक आना है। अब जो है आपको इसको सेव करना होगा। अगर आपका यहाँ पर ठीक है तो यहाँ पर से आप सेव कर सकते हो, नहीं तो आपको यहाँ थ्री डॉट दिखेगा, वहाँ पर क्लिक करोगे तो सेव का ऑप्शन आएगा और वहाँ से आप सेव भी कर सकते हो। तो यहाँ पर हम लोग यहाँ से सेव कर लेते हैं। जैसे ही आप सेव करोगे ना तो ये आपके फ़ोन में जो है हो चुका है जियो 5G public. अब यहाँ पर आपको इसको सेलेक्ट कर देना है, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको बैक आना है और बैक आना है और बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपके फ़ोन में एक डेवलपर ऑप्शन होगा ही, उस डेवलपर ऑप्शन को आपको ऑन करना होगा, ठीक है। वो डेवलपर ऑप्शन आपके फ़ोन में कैसे आएगा वो भी मैं आपको बताता हूँ। अबाउट डिवाइस में जाना है। अबाउट डिवाइस में जाने के बाद नीचे वर्जन दिखेगा, वर्जन में जाना है। बिल्ड नंबर पर 7 से 8 बार क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हो तो आपके फ़ोन में नया ऑप्शन आ जाता है जिसका नाम है डेवलपर ऑप्शन, और वो डेवलपर ऑप्शन आपको कहाँ देखने मिलेगा, यहाँ से आपको बैक आना है। जैसे ही आप बैक आते हो तो यहाँ पर देखने मिलेगा एडिशनल सेटिंग, एडिशनल सेटिंग में चले जाना है, ठीक है। जैसे ही आप एडिशनल सेटिंग में जाते हो ना तो यहाँ पर आपको देखने मिल जाएगा डेवलपर ऑप्शन, ठीक है। डेवलपर ऑप्शन में चले जाना है और यहाँ पर सिर्फ आपको दो सेटिंग करना है, फिर उसके बाद जो है ना आपके फ़ोन में 4G से 5G convert हो जाएगा। मैं आपको स्पीड भी चेक करवा दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे जाना है, वो कौन सा सेटिंग करना है उसी के बारे में बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर आपको नीचे जाना है और यहाँ पर आपको नेटवर्किंग में आ जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हो नेटवर्किंग में आने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन एक मिलेगा वाईफाई स्कैन थ्रोटलिंग। तो ये मैंने कब से ही ऑन करके रखा है क्योंकि ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। वो क्या है, देखो यहाँ पर नीचे भी कुछ लिखा रहता है लेकिन मेरे फ़ोन में ऐसा नहीं लिखा हुआ है, लेकिन आपके फ़ोन में लिखा हुआ यहाँ पर रिड्यूस बैटरी ड्रेन एंड जो है इंटरनेट इंप्रूव कर देगा, ठीक है। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वाईफाई स्कैन थ्रोटलिंग, इसको आप जरूर से जरूर अपने फ़ोन में ऑन कर लेना। अब यहाँ पर देखिए मिलेगा मोबाइल डाटा ऑलवेज एक्टिव, तो इसको तो आपको जरूर से जरूर ऑन करना है क्योंकि इससे हमारा फ़ोन का इंटरनेट जो है ना वो बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाता है। आप नीचे पढ़ भी सकते हो क्या लिखा हुआ है, always keep mobile data active even when WiFi is active for fast network switching, यानी कि आप साफ साफ पढ़ सकते हो कि फास्ट नेटवर्क स्विचिंग यानी कि आपका फ़ोन का जो है नेटवर्क जो है ना बहुत ज़्यादा फास्ट चलेगा आप इससे जो है ऑप्शन को ऑन कर लेते हो। ये दोनों आपको करना है। साथ ही साथ आपको जो है एक और सेटिंग करना है जो कि वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपके फ़ोन में वो सेटिंग नहीं है तो नहीं करना है, लेकिन अगर आपके फ़ोन में वो सेटिंग है तो ज़रूर से ज़रूर करना है। यहाँ पर आपको चले जाना है मोबाइल नेटवर्क में। जैसे ही आप मोबाइल नेटवर्क में जाते हो तो सिम में यहाँ पर देखिएगा जो कि आप सिम यूज करते हो उसमें चले जाना है। फिर यहाँ पर देखिएगा प्रीफेयर्ड नेटवर्क टाइप, यहाँ पर चले जाना है। अब यहाँ पर आपको 5G पर सेलेक्ट कर देना है, ठीक है। 5G पर सेलेक्ट करने के बाद आपको पूरा मिनिमाइज आ जाना है। अब यहाँ पर देखो मेरे फ़ोन में जो है ना यहाँ पर क्लियर जो है 5G लिख रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। अब इसी तरह आपके फ़ोन में 5G भी आ जाएगा। अगर आपका यहाँ पर 5G नहीं दिख रहा है, 4G दिख रहा है, तो घबराओ नहीं, जो जो आपने सेटिंग किया है ना वो सब 5G के ही बराबर है, जो कि हमने APN नया क्रिएट किया है। और वो क्या है, 5G हमारा नाम है, उसमें 5G में हमने नाम दिया है, तो इसका मतलब ये हुआ कि वो 5G के बराबर चलेगा। तो ये आपको देख लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको मैं आपको स्पीड टेस्ट करवाता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, ये सब जो आप सेटिंग किए हो ना उसके लिए आपको अपने फ़ोन को एक बार रिबूट करना पड़ेगा, यानी कि आपको एक बार स्विच ऑफ करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर रिबूट कर देते हैं और रिबूट करने के बाद मैं आपको स्पीड भी चेक करवाऊँ कि मेरे फ़ोन में कैसा स्पीड। आप देख सकते हो दोस्तों मेरे फ़ोन का जो है मैंने अपना स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लिया, ठीक है, रिबूट पे कर दिया था। अब यहाँ पर आपको पासवर्ड अपना दे देना है। जैसे ही आप दोगे ना तो यहाँ पर आपके फ़ोन में अब जो है Real 5G चलना शुरू हो जाएगा। आप कोई भी ऐप चला के देख लेना, उसमें आपको स्पीड जो है ना दो गुना देखने के मिलेगा। पहले वन गुना देखने को मिल रहा था, अब दो गुना देखने के मिलेगा। तो मेन चीज़ जो है मैं आपको स्पीड टेस्ट करवाता हूँ। स्पीड टेस्ट में जाना है, जैसे ही आप जाते हो तो यहाँ पर मैं आपको यहाँ पर लोडिंग हो रहा है तो लोडिंग होने देते हैं, ठीक है। लोडिंग होने के बाद ये जो है ना ऐप वो सब सही बताता है कि आपके फ़ोन में कितना इंटरनेट चल रहा है और कितना फास्ट चल रहा है, ये सब रियल बताता है, ठीक है। तभी मैंने इसको डाउनलोड किया है। अब यहाँ पर आपको ऐड देखने मिलेगा, ऐड कट करना है। अब यहाँ पर देखने मिलेगा स्टार्ट, मैं आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ एक बार, ठीक है। स्टार्ट करने के बाद यहाँ पर आप खुद ब खुद देख लो, बीस पे गया और तीस पे चला गया और फिर पचास पे चला गया। अब देखो भाई, अब इतना इंटरनेट आपको कहाँ देखने के मिलेगा बताओ भाई। बहुत ही ज़्यादा इंटरनेट, बहुत ही ज़्यादा मैंने अच्छा एपीएन जो है सेलेक्ट किया है, तभी आपको इतना इंटरनेट देखने को मिल रहा है। वो क्या है ना कि आपको इतना तो कम दिख रहा है, लेकिन मैं अगर अभी अपने बाहर रहता ना, घर के बाहर, तो बहुत ही ज़्यादा आपको देखने को मिलता, क्योंकि मैं अभी अपने रूम में हूँ, ठीक है, इसलिए आपको इतना देखने को मिल रहा है, नहीं तो इससे दो गुना देखने को मिलता है। यहाँ पर आप खुद ब खुद देख सकते हो, मैंने आपके साथ सामने जो है यहाँ पर रख दिया है, ठीक है। जो है आज की इस वीडियो में दोस्तों यही था, जो कि आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि अगर आपका फ़ोन 4G है तो उसको आप 5G में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो, यानी कि अगर आपका फ़ोन 4G SIM है तो उसको आप 5G भी चला सकते हो, ठीक है। तो I hopes कि दोस्तों आज का ये वीडियो आपको पसंद आया। अगर पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर लेना। चलो मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड टेक केयर।